हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने YouTube channel mindwave classes में। agniveer army का अभी रिजल्ट घोषित हुआ है हाल ही में। एक बार पुनः हमारे कोचिंग से 100% रिजल्ट के लिए सभी कैंडिडेट्स को बहुत बहुत बधाई। और 15 जनवरी एग्जाम के लिए स्पेशल बैच ज्वाइन करने हैं तो ये WhatsApp link दिया हुआ है 7987901796, तो आप दिए गए लिंक पर संपर्क करके बैच में ज्वाइनिंग ले सकते हैं। और टेक्निकल के लिए स्पेशल बैच आपको मिल जाएगा, जिससे आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। बैच में टोटल सेलेक्टेड क्वेश्चन करवाए जाते हैं, जहाँ से आपको सभी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे प्रैक्टिस सेट सेकंड का, प्रैक्टिस सेट सेकंड के रीजनिंग और गणित के सभी क्वेश्चन इजी ट्रिक से देखेंगे। और आप लोगों को ये स्पेशल, स्पेशल बैच में 74 प्रैक्टिस सेट और उपलब्ध हो जाएंगे। मतलब ये 50 तो लगाना ही है, 74 प्रैक्टिस सेट और मिल जाएंगे, जो कि 50 क्वेश्चन होंगे प्रत्येक प्रैक्टिस सेट में अलग से। तो ये स्पेशल बैच में सुविधा उपलब्ध होगी। तो यहाँ पर देखिएगा इस क्वेश्चन में निम्नलिखित में से एक संख्या श्रृंखला गलत है, संख्या श्रृंखला में एक गलत है तो उस संख्या को अलग करना है। तो देखिएगा यहाँ पर इधर साइड से, अ, पता करेंगे, इस साइड से एक सौ चौवन इधर से, तो एक सौ चौवन में देखिए माइनस किया है बारह, पहले बारह माइनस किया है, फिर यहाँ पर देखिए एक सौ बयालीस से यहाँ पर एक सौ बत्तीस हो गया तो माइनस दस कर दिया है। देखिए बारह किया फिर माइनस दस किया, फिर यहाँ पर एक सौ चौबीस हुआ तो मतलब माइनस आठ कर दिया है यहाँ पर। तो इस तरह देखिए दो दो घटा रहा है। फिर यहाँ पर माइनस छः करेगा, एक सौ चौबीस में जब माइनस छः करेंगे तो यहाँ एक सौ अठारह आना चाहिए, जो कि एक सौ बीस लिखा है। तो इस तरह से ये माइनस करने पर वैल्यू प्राप्त होगी। यहाँ पर एक सौ अठारह होना चाहिए, तो एक सौ बीस गलत है इसमें, मतलब इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, इसमें गलत संख्या एक सौ बीस है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आयु में ए बी से बड़ा है, यहाँ पर देखिए, और सी बी से बड़ा है पर ए से छोटा है, डी ई और बी दोनों से छोटा है, तो बी ई से बड़ा है, ज्ञात करें कि सबसे छोटा कौन है, क्वेश्चन ये है। तो आपको स्टार्टिंग से पढ़ते जाएंगे और सेट करते जाएंगे। देखिए आयु में ए बी से बड़ा है तो जो बड़ा है उसको ऊपर लिखेंगे, बी को नीचे लिखेंगे, क्योंकि ए बड़ा है बी से। अब यहाँ पर देखिएगा सी बी से बड़ा है, तो सी बी से बड़ा है और ए से छोटा है, तो मतलब सी आ जाएगा बीच में, यहाँ पर लिखेंगे सी को। अब देखिए डी ई और बी दोनों से छोटा है, तो डी बी से भी छोटा है और ई से भी छोटा है, तो यहाँ पर मतलब डी को नीचे लिखेंगे। और यहाँ पर देखिए बी ई से बड़ा है, तो बी ये जो है ई से बड़ा है, तो ई को यहाँ लिखेंगे, क्योंकि डी जो था ये बी और ई दोनों से यहाँ पर छोटा है, ये प्रश्न में बता दिया है। अब कह रहा है कि सबसे छोटा कौन है, तो सबसे छोटा तो डी होगा। पहले आपको इस तरह से सेट कर लेना है दोनों को, ये इस तरह सेटअप करके सबसे छोटा जो नीचे होगा वही सबसे छोटा, तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पर दिए गए विकल्पों में से दी गई श्रेणी में रिक्त स्थान को भरें। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क रिक्त स्थान में, तो आपको दाहिनी ओर से इधर साइड से फिल करना है, देखना है कि क्या सीरीज इसमें लगा रहा है। तो देखिए यहाँ पर दो का भाग किया है, मतलब भाग करेंगे जब दो से तो ये वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। और इसमें तीन का भाग किया है, मतलब जब यहाँ भाग करेंगे तीन से, तीन से भाग करेंगे तो वैल्यू ये आ जाएगी चौदह सौ चालीस। अब यहाँ पर चार से भाग कर देंगे, भाग करेंगे चार से, तो देखिए यहाँ उत्तर प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए चार से जब भाग करेंगे तो तीन सौ साठ आ जाएगा, यहाँ पर वैल्यू 360 आ जाएगी, तो यही इसका उत्तर हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अब यहाँ फिर पाँच का भाग करेंगे, जब 360 में पाँच से भाग कर देंगे तो बहत्तर आ जाएगा, क्योंकि बहत्तर पंचे तीन सौ साठ। और फिर बहत्तर में, सॉरी यहाँ बहत्तर होगा, और बहत्तर में छः से भाग करेंगे तो बारह आ जाएगा। यहाँ बहत्तर भागे छः करेंगे तो बारह छः बहत्तर, बारह प्राप्त हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पर आपको ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट होगा। तो पहले दो का भाग किया, फिर तीन का भाग किया, फिर यहाँ चार का भाग कर देंगे तो उत्तर प्राप्त हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यदि पेल को लिखता है यहाँ पर देखिए इक्कीस सौ चौंतीस और अर्थ को लिखता है इकतालीस हज़ार नौ सौ पचास, तो पर्ल को कैसे लिखेंगे? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो दिया है कोड, देखिए तो कोड दिया हुआ है दो का, और तीसरा का पूछ रहा है पर्ल शब्द का। तो देखिए इन्हीं दोनों शब्दों से ये वाला शब्द बनाया गया है। तो पी का कोड यहाँ पर देखिए दो है, तो पी की जगह पर यहाँ पर दो रखेंगे, ये पी की जगह दो आ जाएगा। फिर ई का कोड यहाँ पर देखिए ई ए आर एक सात तीन अक्षर है, तो यहाँ पर ई ए आर लिखा है, जो इसका कोड है चार सौ उन्नीस ई ए आर का, तो यहाँ पर लिख देंगे चार सौ उन्नीस ई ए आर। और लास्ट में यल है, यहाँ पर देखिए यल यूज किया गया है, तो यल का कोड यहाँ से देख लेंगे, यल तीसरे नंबर पर है, तो यहाँ तीसरे नंबर पर तीन है, तो ये तीन हो जाएगा, तो मतलब चौबीस हज़ार एक सौ तिरानवे हो जाएगा इसका कोड, जो कि इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। इस तरह फाइंड करना है, तो मतलब इन्हीं दोनों शब्दों से ये बनाया है पर्ल, तो इस तरह से फाइंड करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर टेन है, दिए गए विकल्पों में से क्रम में रिक्त स्थान को भरें। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क की जगह, यहाँ पर ब्लैंक की जगह क्या आएगा, तो सबसे पहले इसको लिख लेते हैं सीरीज को, और इनका सीरियल नंबर डाल देंगे, क्रमांकित मान, मतलब बी एम एक्स ये किस नंबर पर आते हैं, तो देखिए दो, तेरह और चौबीस। इसी तरह इसमें देखिएगा, सॉरी ये चौबीस, इस तरह डी एन डब्ल्यू के क्रमांक लिख लेंगे या ओ भी के क्रमांक लिख लेंगे। अब देखिए फर्स्ट वाला पहले लेटर देखें, बी से यहाँ पर डी हुआ, मतलब दो जोड़ दिया तो दो दो चार, और डी से एफ हो गया तो चार दो छः, तो छः में दो जोड़ेंगे तो यहाँ आठ हो जाएगा, मतलब आठ होता है एच, यानी आठ आ जाएगा। फर्स्ट सेकेंड लेटर देखेंगे तो यहाँ तेरह लिखा हुआ है, देखिए यहाँ चौदह लिखा है, यहाँ पंद्रह है, तो यहाँ आगे आ जाएगा सोलह, मतलब सोलह होता है पी का क्रमांक, इस तरह सेट करेंगे। थर्ड लेटर देखिए यहाँ चौबीस है, यहाँ तेईस है, एक एक घटा रहा है, चौबीस से ये तेईस हो गया, फिर ये बाईस है तो यहाँ पर हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस होता है यू का क्रमांक, तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा एच पी यू, इसका आंसर होगा। तो H P U option number A में दिया हुआ है, इस तरह फाइंड करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ से देखिए गणित वाला पार्ट स्टार्ट होता है, सभी सवाल इजी ट्रिक से सॉल्व करेंगे। दो अंकों का लघुत्तम समापवर्तक दिया है 140 और महत्तम समापवर्तक दिया है सात। यदि पहला अंक 35 है तो दूसरा अंक ज्ञात करें। तो देखिए एक फार्मूला होता है कि L C M into H C F बराबर, यहाँ पर लिख लेंगे L C M into H C F, sorry यहाँ पर ऐसे लिखेंगे L C M L C M into H C F बराबर first number into second number, first number into second number. इसी में वैल्यू पुट कर देना है, ये फार्मूला हो गया। एलसीएम दिया है 140 तो लिखेंगे 140 गुणे एचसीएफ दिया है 7 तो यहाँ 7, और पहली संख्या दिया है देखिए 35 तो यहाँ लिखेंगे 35, और दूसरी संख्या फाइंड करना तो यक्स मान लेंगे। अब इसको कैंसिल आउट करेंगे, सात एक कम सात, सात पना पैंतीस, फिर पाँच से पाँच एक कम पाँच, यहाँ देखिए पाँच दूनी दस और फिर चार चालीस, पाँच अठे चालीस, तो मतलब दूसरी संख्या एक्स बराबर हो जाएगी अट्ठाईस। इस तरह फाइंड करेंगे, इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एक कक्षा के 20 छात्रों की औसत आयु 15 वर्ष है, यदि अध्यापक की आयु शामिल कर लिया जाए तो औसत में एक वर्ष बढ़ जाता है, एक बढ़ जाता है, तो अध्यापक की आयु बताएं। तो देखिए 20 छात्रों की औसत आयु 15 है तो कुल आयु निकालना है तो 20 गुणे 15 करेंगे तो 15 दूनी 30 हो जाएगा, गुणा करेंगे और एक जीरो लगाएंगे तो 300 हो जाएगी। अब अध्यापक की आयु शामिल करना है तो यहाँ देखिए 20 थे तो अध्यापक शामिल करेंगे 21 हो जाएगी, फिर इंटू, अब औसत एक बढ़ जाता है तो पहले औसत 15 था तो एक बढ़ेगा तो 16 हो जाएगा। अब देखिए 21 की कुल आयु निकालेंगे तो गुणा कर लेंगे तो देखिए सोलह एक कम सोलह की छः हासिल एक, सोलह दूनी बत्तीस एक तैंतीस, तो तीन सौ छत्तीस आ जाएगा। अब कुछ नहीं करना, इनका आपस में माइनस करेंगे तो अध्यापक की आयु छत्तीस वर्ष होगी, क्योंकि तीन सौ छत्तीस में जब तीन सौ माइनस होगा तो यहाँ छत्तीस वर्ष बचेगा, यही अध्यापक की आयु हो जाएगी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, एक गांव की जनसंख्या बारह हजार है और इसे बावन प्रतिशत आदमी है, तो औरतों की संख्या कितनी होगी? तो देखिए यहाँ पर पहले प्रतिशत में लिख लेंगे, कुल तो सौ प्रतिशत होता है, कुल संख्या हंड्रेड परसेंट होगी, तो ये कुल हो गया। अब यहाँ पर आदमी दिया है तो आदमी का प्रतिशत बावन है, यहाँ पर लिखेंगे आदमी बावन प्रतिशत है। तो औरत निकालना है तो औरत सौ में जब बावन घटाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा अड़तालीस, तो यहाँ पर अड़तालीस प्रतिशत हो जाएगी संख्या औरतों की। अब यहाँ से देखिएगा, अब इसको कैसे फाइंड करेंगे। देखिए यहाँ टोटल जनसंख्या दिया है बारह हज़ार और जो कि यहाँ पर सौ प्रतिशत है, तो सौ प्रतिशत बराबर यहाँ पर बारह हज़ार के करेंगे तो देखिएगा यहाँ पर जीरो जीरो पहले कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एक प्रतिशत की वैल्यू हो जाएगी एक सौ बीस, यहाँ से फाइंड हो गया। लेकिन पूछ रहा कि औरतों की संख्या कितनी होगी, तो प्रतिशत में तो अड़तालीस है, तो अड़तालीस प्रतिशत की निकालना है तो अड़तालीस गुणे कर देंगे यहाँ पर एक सौ बीस, अड़तालीस गुणे एक सौ बीस, क्योंकि एक प्रतिशत की वैल्यू देखिए एक सौ बीस है तो अड़तालीस प्रतिशत की निकालना तो अड़तालीस में एक सौ बीस से गुणा कर देंगे तो यही हो जाएगी औरतों की संख्या। बारह अट्ठे छियानवे, जब गुणा करेंगे छियानवे के छः हासिल नौ, अब बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और नौ जब जोड़ेंगे तो यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी संतावन, अड़तालीस दो पचास, पचास सात संतावन, और एक जीरो ये वाला लगा देंगे तो संतावन सौ साठ होगी औरतों की संख्या। इस तरह फाइंड करेंगे, इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इसको सीधा सीधा भी लगा सकते थे, यदि बावन प्रतिशत आदमी है तो अड़तालीस प्रतिशत औरतें होंगी और टोटल जनसंख्या बारह हज़ार है, तो बारह हज़ार का डायरेक्ट अड़तालीस प्रतिशत निकाल देंगे। तो इस तरह सीधा सीधा भी फाइंड कर सकते थे। जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा तो एक सौ बीस गुणे अड़तालीस हो जाएगा, यही आंसर। तो बारह अट्ठे छियानवे छः हासिल नौ, बारह चौक अड़तालीस, नौ संतावन और एक जीरो लगा देंगे एक सौ बीस वाला, तो यह संतावन सौ साठ हो जाएगी। इस तरह भी फाइंड कर सकते हैं डायरेक्ट सीधा सीधा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, एक धनराशि पर चार प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से छः महीने के लिए एक सौ पचास रुपये ब्याज मिलते हैं, तो राशि कितनी होगी। तो मूलधन का फार्मूला होता है प्रिंसिपल राशि बराबर ब्याज गुणे सौ। पहले इस सूत्र को लिख लेंगे, ब्याज इंटू हंड्रेड, अब बटे हो जाएगा, जब मूलधन यहाँ पर निकालेंगे तो दर गुणे समय, तो इसमें सूत्र पहले लिख लेंगे, इसी में वैल्यू पुट कर देना है, दर गुणे समय। अब यहाँ पर देखिएगा ब्याज यहाँ पर एक सौ पचास रुपये है, तो यहाँ पर ब्याज एक सौ पचास होगी इंटू हंड्रेड, सूत्र का सौ है यहाँ पर, फिर बटे, अब दर देखिए दिया है चार प्रतिशत, तो दर की जगह चार लिखेंगे, फिर गुणे, और समय छः महीने हैं तो इसको वर्ष में बदलना है तो बारह से भाग कर देंगे यहीं से। अब देखिए इसको कैंसिल आउट करेंगे तो छः एक कम छः, छः दूनी बारह, फिर दो एक कम दो, दो दूनी चार, अब फिर दो से दो एक कम दो, इसको भी कैंसिल आउट करेंगे सौ को दो से तो पचास आएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा प्रिंसिपल पंद्रह गुणे पाँच करेंगे तो पंद्रह पंद्रह पचहत्तर और डबल जीरो लगाएंगे, ये डबल जीरो तो पचहत्तर सौ रुपये होगी वो राशि। इस तरह फाइंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तीन कक्षाओं में बच्चों का अनुपात दिया है दो अनुपात तीन अनुपात चार। यदि हर कक्षा में बारह बच्चे बढ़ा दिए जाएं तो अनुपात बदलकर आठ अनुपात ग्यारह अनुपात चौदह हो जाएगा। तो शुरू में तीनों कक्षाओं में कुल कितने बच्चे थे? तो यहाँ पर देखिएगा पहला अनुपात दिया है तो पहले लिख लेंगे दो अनुपात तीन अनुपात चार। यहाँ पर दो अनुपात, सॉरी यहाँ पर लिखेंगे दो अनुपात तीन अनुपात चार। यहाँ पर तीन, सॉरी यहाँ पर मिस्टेक हो जाता है, दो अनुपात तीन अनुपात चार पहला अनुपात, ये पहला अनुपात हो गया। दूसरा अनुपात दिया आठ अनुपात ग्यारह अनुपात चौदह, तो यहाँ लिखेंगे आठ अनुपात ग्यारह अनुपात चौदह। अब इसमें देखिए प्रत्येक कक्षा में बारह बच्चे बढ़ाना है तो बारह बारह सभी में लिख देंगे, मतलब बारह की वृद्धि हो जाएगी प्रत्येक में। अब यहाँ पर देखिएगा इसके बाद केवल दो, यहाँ पर दो वैल्यू को ले लेंगे, मतलब एक पैराग्राफ यहाँ छोड़ देना है दो को, और तिर्यक गुणा करेंगे तो एक की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पर देखिए कैसे निकालेंगे एक की वैल्यू, तिर्यक गुणा करके घटाना भी है। तो देखिए यहाँ पर कलर चेंज कर लेते हैं तो समझ में आएगा। पहले आठ त्रिक चौबीस और फिर ग्यारह दूनी बाईस, तो चौबीस माइनस जब बाईस करेंगे तो दो बचेगा बराबर, और यहाँ पर आपस में इनका भी गुणा करके घटाएंगे तो बारह अट्ठे छियानवे और ग्यारह गुणे बारह करेंगे एक सौ बत्तीस, तो एक सौ बत्तीस माइनस छियानवे।
अब यहाँ पर जब चौबीस में दो घटाएंगे, जब बाईस घटाएंगे तो दो प्राप्त होगा, और एक सौ बत्तीस में जब छियानवे घटाएंगे तो यहाँ पर वैल्यू बचेगी छत्तीस। जब आपस माइनस करेंगे तो बारह में छः घटाएंगे छः और यहाँ पर तीन बचेगा, तो इस तरह छत्तीस, तो दो एक कम दो, अठारह दूनी छत्तीस, एक बराबर अठारह आ जाएगा। जब एक बराबर अठारह आ गया तो कह रहा कि शुरू में तीनों कक्षाओं में कुल कितने बच्चे थे, तो शुरू में देखिए अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है, ये अनुपात दिया हुआ है, तो अनुपात में जोड़ लेंगे, देखिए चार तीन और दो को जोड़ लेंगे तो इस तरह से यहाँ पर चार तीन सात दो नौ, इनका तीनों का योग नौ आ जाएगा। तो नौ नौ था अनुपात में टोटल, तो एक अनुपात की जब अठारह है यहाँ पर तो नौ अनुपात की नौ गुणे अठारह करेंगे तो अठारह नहीं है एक सौ बासठ आ जाएगी। शुरू में मतलब बच्चों की संख्या थी कक्षा में एक सौ बासठ। इस तरह फाइंड करेंगे, इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक वृत्त की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा। यहाँ पर देखिएगा त्रिज्या, परिधि और क्षेत्रफल, पहले आपको एक लाइन याद कर लेना है जो कि फिक्स होता है इसमें त्रिज्या, परिधि और क्षेत्रफल के लिए। यदि त्रिज्या सात है तो परिधि चवालीस आएगी और क्षेत्रफल एक सौ चौवन होगा। इसको आपको इस लाइन को याद कर लेना है। तो ये जब फर्स्ट लाइन याद कर लेंगे, अब देखिए कह रहा है त्रिज्या चौदह, तो सात में कितने का गुणा करेंगे चौदह आ जाए तो दो का गुणा करेंगे, यहाँ तो चौदह हो गई त्रिज्या। अब डायरेक्ट क्षेत्रफल पूछ रहा है तो जब क्षेत्रफल निकालना होगा तो ये दो का स्क्वायर ले लेंगे, यहाँ पर दो का गुणा किए हैं तो दो का स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा चार, मतलब क्षेत्रफल निकालने के लिए चार का गुणा करेंगे क्योंकि क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, इसलिए स्क्वायर कर देंगे यहाँ पर दो का, दो का गुणा हुआ तो क्षेत्रफल में चार का गुणा हो जाएगा, तो चार चौक सोलह के छः हासिल एक, चार पंचे बीस एक इक्कीस और चार एकम चार दो छः, छः सौ सोलह आ जाएगा क्षेत्रफल। तो यही इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, यदि एक नल एक टंकी को पाँच घंटे में भर सकता है तथा दूसरा नल इस टंकी को दस घंटे में खाली कर सकता है, यदि दोनों नलों को एक साथ खाली टंकी में खोल दिया जाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। तो यहाँ पर देखिए एक पाँच घंटे में भरता है, दूसरा दस घंटे में खाली करता है, तो डायरेक्ट समय निकालेंगे। और इसकी एक ट्रिक होती है, जब इसमें एक भरे और दूसरा खाली करे तो यहाँ पर डायरेक्ट लिखेंगे पाँच गुणे दस, पहले ऊपर दोनों का गुणा कर देंगे, ये जो पाँच दिया है और यहाँ पर दस दिया है प्रश्न में, तो पहले आप गुणा कर देंगे ऊपर और नीचे यहाँ पर घटा लेंगे, मतलब दस माइनस पाँच। अब जब दस में पाँच घटाएंगे तो यहाँ पाँच वैल्यू प्राप्त होगी, या पाँच से पाँच कैंसिल आउट हो जाएगा तो दस घंटे लगेगा, मतलब इस तरह से इसका उत्तर प्राप्त हो जाएगा दस घंटे। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एक बोतल में 750 मिलीलीटर जूस भरा हुआ है, ऐसी छः बोतलों को एक कार्टून में पैक किया जाता है तो 450 लीटर जूस के लिए कितने कार्टूनों की आवश्यकता होगी। देखिए यहाँ पर ये मिलीलीटर में दिया था, पहले यहाँ पर मिलीलीटर में दिया हो 750 मिलीलीटर और ये 450 लीटर है, तो ये 450 लीटर में कितने मिलीलीटर होंगे, तो यहाँ पर देखिए 450 को मिलीलीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 1000 से गुणा कर देंगे और इसी में भाग करना है। ये सात सौ मिलीलीटर एक का एक बोतल है और छः बोतल एक कार्टून में आते हैं, तो यहाँ पर 750 इंटू छः हो जाएगा नीचे। इस तरह से संख्या आ जाएगी कि अब कितने कार्टूनों की आवश्यकता पड़ेगी यदि 450 मिलीलीटर जूस को भरना है और एक कार्टून में छः बोतल आते हैं और एक बोतल में चार सात सौ पचास मिलीलीटर आता है, तो ये तो एक कार्टून की मात्रा हो जाएगी, एक कार्टून की, और ये टोटल की हो गई। तो संख्या निकालने के लिए इसी तरह फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर अब जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ से, फिर पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह पना पचहत्तर, फिर यहाँ से तीन से तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, तो दो और पाँच का गुणा करेंगे आपस में तो दस हो जाएगा, जो कि एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सौ कार्टूनों की आवश्यकता होगी। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, इस तरह फाइंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, एक परीक्षा में विद्यार्थी को पास होने के लिए चालीस प्रतिशत अंक जरूरी थे, तो एक विद्यार्थी ने 220 अंक प्राप्त किए और वह 20 अंकों से फेल हो गया, तो परीक्षा कितने अंकों की थी? तो परीक्षा हमेशा 100 प्रतिशत होता है पूर्णांक। अब देखिए यहाँ पर कह रहा था कि 40 प्रतिशत एक विद्यार्थी पाया, यानी पास होने के लिए 40 प्रतिशत निर्धारित थे, लेकिन वो पाता है 220 अंक, तो यहाँ लिखेंगे 220 अंक, और जितने अंकों से फेल हो गया, अब देखिए 20 अंकों से फेल हो गए तो उसको प्लस कर देंगे, यदि फेल होता तो प्लस कर देते हैं, तो 40 प्रतिशत बराबर यहाँ पर हो जाएगा 220 और 20 जोड़ेंगे तो 240, तो यहीं से जीरो जीरो कैंसिल आउट करेंगे और एक परसेंट की निकालेंगे, चार एक कम चार, चार छंग चौबीस, तो एक प्रतिशत की वैल्यू हो जाएगी छः, और जब एक प्रतिशत की छः हो गई तो पूर्णांक हमेशा सौ प्रतिशत होता है, तो यहाँ पर देखिए एक से सौ बनाना है तो सौ का गुणा करेंगे, तो यहाँ भी कर देंगे सौ का गुणा, तो छः सौ हो जाएगा, पूर्णांक हो जाएगा छः सौ। इस तरह डायरेक्ट सौ प्रतिशत निकालेंगे। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक आयत की लंबाई में दस प्रतिशत की वृद्धि और चौड़ाई में दस प्रतिशत की कमी की जाती है तो उसके क्षेत्रफल में प्रतिशत वृद्धि या कमी ज्ञात करना है। देखिए यदि वृद्धि होती है, यहाँ पर जैसे दिया था कि आयत की लंबाई में दस प्रतिशत की वृद्धि होती है तो प्लस का दस ले लेंगे, डायरेक्ट एक ट्रिक होती है इसकी, और यदि जैसे चौड़ाई में दस प्रतिशत की यहाँ कमी हो रहा है तो माइनस का दस ले लेंगे। अब प्लस और माइनस का जब आपस में गुणा करेंगे तो यहाँ पर माइनस आएगा और दस गुणे दस और बटे हो जाएगा सौ। ये एक ट्रिक होती है इस तरह से। अब यहाँ पर देखिएगा जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा तो यहाँ तो एक आ जाएगा और प्लस दस माइनस दस ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो फाइनली माइनस का एक आया, मतलब एक प्रतिशत की कमी होगी, एक प्रतिशत घटेगा, तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। ये माइनस सिंबल है इसलिए एक प्रतिशत की कमी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, एक रेलगाड़ी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, एक यदि एक खंभे को 18 सेकंड में पार करती है तो गाड़ी की लंबाई क्या होगी। अब यहाँ पर लंबाई पूछ रहा है, मतलब दूरी निकालना है, लंबाई का मतलब दूरी, और दूरी बराबर एक फार्मूला होता है चाल गुणे समय। पहले दूरी बराबर यहाँ पर लिख लेंगे चाल गुणे समय। अब यहाँ पर देखिएगा चाल दिया हुआ है तो चाल लिख लेंगे 40 किलोमीटर प्रति घंटा, तो चाल की वैल्यू 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो गई। अब इसको मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करना है चाल को, तो पाँच बटे अठारह का गुणा कर देंगे साथ में, और समय देखिए दिया है अठारह सेकंड, तो यहाँ पर समय की जगह लिख देंगे यहाँ पर अठारह सेकंड।
अब अठारह से अठारह कैंसिल आउट हो जाएगा, तो अब जो बचा वो आंसर हो जाएगा चालीस पंचे दो सौ, गुणा करेंगे तो दो सौ मीटर में वैल्यू आएगी। तो इस तरह से दूरी हो जाए, ये गाड़ी की लंबाई या दूरी दो सौ मीटर होगी। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। दो टेबल और तीन कुर्सी का की कीमत पाँच सौ रुपये है, तो आठ टेबल और बारह कुर्सी की कीमत क्या होगी। यहाँ पर टेबल को यक्स मान लेते हैं, कुर्सी को वाई। एक टेबल की यहाँ पर यदि मानेंगे तो यक्स हो जाएगी और एक कुर्सी की यदि मानेंगे तो यहाँ पर वाई हो जाएगी। तो अब देखिएगा इस हिसाब से यहाँ पर दो टेबल थे या तीन कुर्सी हैं, तो दो एक्स प्लस तीन वाई ऐसे लिखेंगे और ये बराबर हो जाएगी वैल्यू पाँच सौ के। अब यहाँ पर देखिए आठ टेबल और बारह कुर्सी, तो यहाँ पर लिखेंगे आठ एक्स प्लस बारह वाई। अब ये बराबर फाइंड करना है कितना होगा कीमत। तो देखिए दो से आठ बनाना है तो चार का गुणा किया है और यहाँ भी तीन से बारह में चार का गुणा करेंगे, तीन से बारह बनाने के लिए तो यहाँ भी चार का गुणा कर देंगे तो वैल्यू आ जाएगी आठ टेबल और बारह कुर्सी की। तो देखिए पाँच चौक बीस, यहाँ पर बीस हुआ और दो जीरो लगा देंगे तो मतलब दो हज़ार रुपये हो जाएगा। यही इसका उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। एक पासे को एक बार फेंका जाता है, पासे पर अंक तीन आने की प्रायिकता क्या होगी। तो यहाँ पर प्रायिकता का फार्मूला होता है, प्रायिकता बराबर पक्ष में संभावना बटे कुल संभावना, ये इसका सूत्र होता है। तो लिख लेते हैं पक्ष में संभावना और बटे कुल संभावना। तो इसी में वैल्यू पुट करेंगे, पक्ष में संभावना और बटे यहाँ पर कुल संभावना, कुल संभावना, ये इसका सूत्र होता है। अब इसी में वैल्यू पुट कर देना है। तो देखिएगा यहाँ पर पक्ष में संभावना जब एक पासे को फेंकेंगे तो अंक तीन आना मतलब एक ही संभावना होगी पक्ष में, ए, एक बार ही तीन आएगा और टोटल एक पासे में होते हैं छः, तो इस तरह से प्रायिकता हो जाएगी एक बटे छः। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। एक निश्चित राशि पर पाँच प्रतिशत की दर से दो वर्षों के लिए साधारण ब्याज तीन सौ बीस रुपये है, तो राशि ज्ञात कीजिए। राशि हमेशा सौ प्रतिशत होती है। अब यहाँ पर देखिए साधारण ब्याज दिया है तीन सौ बीस रुपये, तो यदि प्रतिशत में ब्याज निकालें तो दो और पाँच का गुणा कर देंगे तो दस परसेंट हो जाएगी, क्योंकि ब्याज निकालना होता है तो दर और समय का गुणा कर लेते हैं। तो दस प्रतिशत ब्याज हुई जो कि बराबर दिया है तीन सौ बीस के, दस प्रतिशत बराबर तीन सौ बीस। अब राशि हमेशा सौ प्रतिशत होती है, सौ प्रतिशत की निकालना है तो देखिए दस से सौ बनाने के लिए दस का गुणा करेंगे, दस दम सौ, तो यहाँ भी दस का गुणा कर देंगे इस साइड भी, तो तीन सौ बीस में दस का तो बत्तीस रुपये हो जाएगा। तो इस तरह से वह राशि बत्तीस सौ होगी। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। याद रखेंगे एस आई जब निकालना हो यानी ब्याज निकालना हो तो इसका फार्मूला होता है दर गुणे समय, और दर गुणे समय और बगल में प्रतिशत का सिंबल लगा देते हैं यहाँ पर बगल में प्रतिशत। तो इसी तरह यहाँ दर दिया था पाँच और समय दो है तो पाँच दूनी दस, दस परसेंट हो जाएगा ब्याज, एस आई या ब्याज, और यहाँ पर ब्याज तीन सौ बीस है तो इसलिए दस प्रतिशत की वैल्यू तीन सौ बीस के होकर देंगे, और राशि हमेशा सौ प्रतिशत होती है तो सौ प्रतिशत की निकालेंगे बत्तीस रुपये होगी। इस तरह फाइंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा।
इसको निकालने का एक तरीका और होता है, जब राशि निकालना हो या मूलधन निकालना हो तो इसका फार्मूला होता है ब्याज गुणे सौ, यहाँ पर ब्याज गुणे सौ बटे दर गुणे समय, यहाँ दर गुणे समय, इससे भी निकालेंगे तो वैल्यू उतना ही आएगी। यहाँ पर जैसे पुट करेंगे, ब्याज दिया है तीन सौ बीस, तो यहाँ हो जाएगा तीन सौ बीस गुणे सौ और बटे दर दिया है पाँच परसेंट तो पाँच, और समय दिया है यहाँ पर दो वर्ष तो गुणे दो। तो यहाँ पर देखिए पाँच और दो का गुणा करेंगे तो दस आएगा, जो कि एक जीरो से एक जीरो कैंसिल करेंगे, अब आ जाएगा बत्तीस गुणे सौ करेंगे तो बत्तीस रुपये हो जाएगी राशि। इस तरह भी फाइंड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, लास्ट क्वेश्चन है गणित का। वह सबसे छोटा अंक ज्ञात करें जिसका इक्कीस, बयालीस, बहत्तर, छियानवे से विभाजित करने पर कुछ भी शेषफल न बचे। अब छोटी संख्या पूछ रहा है तो यानी एलसीएम निकाल देना है, किसका किसका, इक्कीस, बयालीस, बहत्तर और छियानवे, इनका निकाल देना है एलसीएम, वही अभीष्ट संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पर एलसीएम के लिए सबसे बड़ी संख्या पर फोकस करेंगे, इसके फैक्टर कर लेंगे। तो बत्तीस तिहाई छियानवे होता है, तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस तिहाई छियानवे, इस तरह से पहले गुणा कर लेंगे। ये हो गए छियानवे के गुणनखंड। अब इसमें देखिए बहत्तर भी शामिल हो जाए तो बहत्तर के लिए ये पता है कि आठ नहीं है बहत्तर होता है, तो यहाँ पर दो दूनी चार दूनी आठ और आठ नहीं है बहत्तर तो तीन है, एक तीन का गुणा और करेंगे तब आठ नहीं है बहत्तर होगा। तो इस तरह से तीन गुणा कर दिए, बहत्तर भी शामिल हो गया। बयालीस के लिए दो तिहाई छः सते बयालीस, सात का गुणा करना पड़ेगा तब बयालीस आएगा, और इक्कीस ऑलरेडी है इसमें, सात एक इक्कीस। तो इस तरह से अब इनका आपस में गुणा कर देंगे तो इतना तो छिया एक छियानवे है यहाँ से यहाँ तक, और ये एक्स्ट्रा इक्कीस का गुणा हो गया, तो मतलब छियानवे और इक्कीस का गुणा करेंगे तो एलसीएम आ जाएगा। तो अब आपस में गुणा आप लोग कर लीजिएगा, दो हज़ार सोलह आएगा गुणा करने पर, यही इसका उत्तर हो जाएगा, एलसीएम दो हज़ार सोलह होगा। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है। और जो भी छात्र स्पेशल बैच ज्वाइन करना चाहें तो ये WhatsApp link दिया हुआ है, seven nine eight seven nine zero one seven nine six. Special batch join करने से आपको बहुत ही बेनिफिट होगा, क्योंकि सभी सवाल आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे और इससे आपकी स्पेशल तैयारी हो जाएगी। आपको सात सेवेंटी फोर क्वेश्चंस पेपर भी उपलब्ध करवा दिए जाएंगे, जिससे आपकी अच्छी तैयारी हो जाएगी। ये प्रैक्टिस सेट उपलब्ध होंगे जो कि पचास क्वेश्चन उसमें रहेंगे प्रत्येक प्रैक्टिस सेट में, और आपको एसके का ये पचास क्वेश्चन पेपर साथ में लगा लेना है। तो इस तरह से सेवेंटी फोर यहाँ पर देखिएगा सेवेंटी फोर और प्लस फिफ्टी तो सात पाँच बारह मतलब एक सौ चौबीस क्वेश्चन पेपर हो जाएंगे टोटल। इतने आपको लास्ट में प्रैक्टिस कर लेना है। और बाकी बैच में आपको सेपरेट स्टडी मटेरियल मिलेगा, मतलब मैथ और इसी तरह रीजनिंग, यहाँ पर आपको सब कुछ उपलब्ध करवाया जाएगा, math, reasoning, physics, chemistry, physics, chemistry और जीके, ये आपको सब कुछ उसमें बैच में उपलब्ध करवाया जाएगा, जो कि सेलेक्टेड स्टडी मटेरियल होगा। तो बैच ज्वाइन करने हेतु आप WhatsApp link पर संपर्क कर सकते हैं।